भाजबा सरकार के पोर्ग मंत्री और मौजूदा सांसत किशन कपूर के बाद अब परदेश में शराब माफियाओं की सक्रियता की बात करने बाले भाजबा के बरिस्ट नेता और हलांके किशन कपूर ने अपने खत में किसे भी कॉंग्रेसी नेता का जिक्र नहीं किया था बाबजुद इसके शिम्रा के सुधीन शर्मा ने इस मोदे पर टीका टिपनी कर तांसत किशन कपूर के अंद्रोनी बार पर पलट वार करते हुए ये सार्प जी ने कर दिया कि आखिर कपूर किसे टार्गेट कर रहे हैं देखिए एक खत्तो मैंने लिखा है और 1900 सराब की पेटी बिना होलोग्राम की उन्ना टालीवाल में पकड़ी गई है दूसरा कांगड़ा में आर्शोपेटी इन दोनों की अफैर लोज है और मैंने ये कहा है कि इस से सरकार को ये जो सराब माफिया है वो द्रहले से सरकार को चुनना लगा रहा है और ये बहुत बड़ा जांच का बिशे है इसमें मतलब और भी जो फैक्टरीज है उनकी जांच होने चाहिए उनका ओडेट होना चाहिए ताकि सरकार को जो सरकार का रिवनी लोश हो रहा है वो ना अब कांग्रा के धिनमचाला से तालुक रखने बाले भाजवा के बरिश्ट नीता संजी शर्मा भी इस करमाए मुद्दे को तूल देनी आगे आए हैं संजी शर्मा ने परदेश में शराफ माफियाओं को शेर देने कि में कॉंग्रेस के निताओं का हाथ बताया है चंजी शर्मा ने दबी जुबान में पूर मंद्री एवम कॉंग्रेस के रास्ट्रे सचिप सुधीर शर्मा पर निशाना साथते हुए कहा कि कुछ लोग जो कॉंग्रेस के साथ जुड़े हुए हैं वो परदेश में शिराफ माफिया को प्रोचाहित कर रहे हैं ताजा मामला उना का है जहां मार्स बोटलिंग प्लांट में उनकी और उनकी धर्मपतनी की पार्टनर्शिप है अभी हाल ही में उना में इस प्लांट की 1900 बेटियां अबैत रूप से तसकरी करते हुए पकड़ी गई इसके अलाबा कांगरा में भी इसी तरह का मामला सामने आ की सनलिप्तता के नहीं हो सकता इसलिए इसमें कुछ प्रष्ट अधिकारीं की सनलिप्तता होने से इंकार नहीं किया जा सकता इसलिए चुंकि जब कोबिट 19 की चलते पूरे पर्देशки हार सीमां सील थी पिर परदेश के अलग-अलग हिस्सों में अबैत रूप से शराब की तसक्री कैसे संबब हुई ऐसे में बड़ा सवाल ये उठता है कि जब बोर्डर सील थे तो बे कौन अनिकारी थे जो इन शराब माफियाओं को शेह दे रहे थे और उनकी अबैत रूप से शराब की तसक्री करती हुई गाडियों को एक जिले से दूसर जिले में एंट्री करवा रहे थे इस पूरे मामले की सीबियाई जांच होना बहुत जरूरी है संजेशरमा ने मुक्य मंत्री जेरम ठाकुर से अपेल करते हुए कहा कि ये बो लोग हैं जो परदेश में सरकार चाहे किसी की भी हो अपनी गोटियां हर तरफ फिट करने में माहिर हैं और यहां मुक्य मंत्री के इमानदार प्रयासों पर बटा लगाते हैं और छबी को भी धुमिल करते हैं बाबजुद इसके हर तरफ इनके रसूख की धाक होने के चलते इनके किलाफ पुक्त करवाई नहीं हो पाती देखे कोविड नाइंटीन की समस्या के लिए जिस तरह से प्रदेश के मुक्य मंत्री एक सराहनी प्रयास उन्होंने किये दिन रात जो है वो प्रदेश के चाहे वो करोना पीडित हैं चाहे मज़ूर दिहाडी दार किसान बागवान किन-किन समस्याओं से जूज रहे हैं उनके लिए काम कर रहे हैं देश के अंदर प्रदान मंत्री ने बहुत अच्छा काम जो है वो कर रहे हैं और सभी प्रदेशों के उपर नजर रखी हुई है पी-म केर्स के अंदर लोगों को दान देने के लिए भी अपील हो रही है मुखे मंतरी जबी प्रदेश में सीमित संसादनों के बावजूत जो है वो लोगों से भी उन्होंने अपील भी करी और सारे प्रयास किये उधर कु जहां पे एक मार्स बॉटलिंग प्लांट है जो कि प्रदेश के एक पुरव मंतरी और कॉंग्रेस पार्टी के राष्टे सचिव उनकी पतनी उसके अंदर पार्टनर है उनके एक शिमला के पार्टनर है और पिछले दिनों उननी सो पेटी शराब जो है वो वहां पे पकड जो है वो सुपलाई की है और इसमें सुनने में आया है कि कुछ अधीकारी भी जो है वो मिल करके ऐसे कामों को और ऐसे लोगों को जो है वो प्रोसाहित और सहायता कर रहे हैं इसलिए हमारा सरकार से निवेदन है कि आपके प्रियासों को जो लोग बटा दिखाने की क्योंकि जिलों के अंदर जो है वो सभी बार्डर सील थे बावजूद इसके ऐसे लोग जो है वो कैसे प्रदेश के अंदर शराब माफिया मिलकर के जो है इसको पहुंचाता रहा है इस सब की जांच करवाने के लिए इस सारे मामले को CBI को जो है वो सौंपा जाए क्योंकि इ ऐसी हरकते कर रहे हैं और ऐसे नेता जो है जो कांग्रेस के नेता है यहां पर आ करके धर्मशाला में बैठ करके जो है वो सरकार की मनशा के उपर दवापर करन और बाकी पर करनों के उपर जो है वो मुख्यमंतरी के प्रयासों के उपर उंगली उठाते हैं इनको सबक सिख